जलियांवाला बाग हत्याकांड को बीते 102 साल हो चुके हैं, लेकिन इसके जख्म को आज भी कोई हिंदुस्तानी भूल नहीं पाया है। यह एक साझी शहादत थी। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के इस बाग में बहे खून में हर जाति, मजहब और वर्ग के हिंदुस्तानी का खून शामिल था। शहादत की इसी विरासत को आज फिर से याद करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ज़रूरी है कि जलियांवाला बाग की घटना सिर्फ किताबों और लाइब्रेरियों तक ही सीमित न रह जाए। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में बेगुनाह भारतीयों की शहादत भारत के लिए कभी न भुलाया जा सकने वाला गम है। लेकिन यह घटना स्वतंत्रता संघर्ष के लिए एक अमर प्रतीक बन गई, एक त्रासदी जिसने भारत की आज़ादी की लड़ाई को हमेशा के लिए बदल के रख दिया। इस घटना से पैदा हुआ जनाक्रोश फिर थमा नहीं और 28 साल बाद 15 अगस्त 1947 को भारत में British साम्राज्य का सूर्य हमेशा के लिए अस्त हो गया। यह एक साझी शहादत थी। 13 अप्रैल को अमृतसर के जलियांवाला बाग हत्याकांड, अंग्रेज सरकार के काले कानून रॉलेट एक्ट, उनकी दमनकारी नीतियों और दो नेताओं सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में जलियांवाला बाग में इसी दिन लोग जमा हुए थे। उस दिन बैसाखी का त्योहार था और पंजाब में इस त्योहार पर मेले लगा करते हैं। तो बैसाखी के दिन अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक सभा रखी गई जिसमें कुछ नेता भाषण देने वाले थे। शहर में कर्फ्यू लगा हुआ था, फिर भी इसमें सैकड़ों लोग ऐसे भी थे जो बैसाखी के मौके पर परिवार के साथ मेला देखने और शहर घूमने आए थे और सभा की खबर सुनकर वहां जा पहुंचे। नेता बाग में पड़ी रोड़ियों के ढेर पर खड़े होकर भाषण दे रहे थे और अंग्रेज हुकूमत ने लोगों के जमा होते इस सैलाब को अपने खिलाफ बगावत समझ लिया। ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर 90 British सैनिकों को लेकर जलियांवाला बाग पहुंच गया। उन सब के हाथों में भरी हुई राइफलें थी। नेताओं ने सैनिकों को देखा तो उन्होंने वहां मौजूद लोगों को शांति से बैठने के लिए कहा। डायर के आदेश पर सैनिकों ने बिना कोई चेतावनी दिए निहत्थे लोगों पर गोलियां चला दी। British सैनिकों ने 1650 राउंड फायरिंग की। सेना की गोलियों से बचने के लिए कई लोग बाग में बने एक कुएं में कूद गए। यह कुआं आज भी बाग में ही स्थापित है और इसे शहीदी कुएं के तौर पर जाना जाता है।
जलियांवाला बाग उस समय मकानों के पीछे पड़ा एक खाली मैदान था। वहां तक जाने या बाहर निकलने के लिए केवल एक सकरा रास्ता था और चारों ओर मकान थे। भागने का कोई रास्ता नहीं था। कुछ लोग जान बचाने के लिए मैदान में मौजूद एकमात्र कुएं में कूद गए, पर देखते ही देखते यह कुआं भी लाशों से पट गया। आपको बता दें कि जलियांवाला बाग कभी जलली नामक आदमी की संपत्ति थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के कुछ वर्षों बाद वहां पे स्मारक के तौर पर उस स्थान को भारतीय इतिहास के लिए संजोया गया। उस बाग में लगी पट्टिका पर लिखा है कि 120 शव तो सिर्फ कुएं से ही मिले। शहर में कर्फ्यू लगा था, जिससे घायलों को इलाज के लिए भी कहीं लेके जाया नहीं जा सका। लोगों ने तड़प तड़प कर वहीं दम तोड़ दिया। अमृतसर के डिप्टी कमिश्नर कार्यालय में चार सौ चौरासी शहीदों की सूची है, जबकि जलियांवाला बाग में कुल तीन सौ अट्ठासी शहीदों की सूची है। british Raj के अभिलेख इस घटना में 200 लोगों के घायल होने और तीन सौ उन्यासी लोगों के शहीद होने की बात स्वीकार करते हैं, जिनमें से तीन सौ सैंतीस पुरुष, इकतालीस नाबालिग लड़के और एक छह सप्ताह का बच्चा भी था। अनाधिकारिक आंकड़ों के अनुसार एक हज़ार से अधिक लोग मारे गए और 2000 से अधिक लोग घायल हुए। आधिकारिक रूप से मरने वालों की संख्या तो तीन सौ उन्यासी ही बताई गई, जबकि पंडित मदन मोहन मालवीय के अनुसार कम से कम तेरह सौ लोग मारे गए। स्वामी श्रद्धानंद के अनुसार मरने वालों की संख्या पंद्रह सौ से अधिक थी, जबकि अमृतसर के तत्कालीन सिविल सर्जन डॉक्टर स्मिथ के अनुसार मरने वालों की संख्या अठारह सौ से भी ज्यादा थी। इस हत्याकांड से जुड़े साहित्य पर भी अंग्रेज सरकार ने बैन लगा दिया था। बता दें कि जब जलियांवाला बाग में यह हत्याकांड हो रहा था, उस समय Udham singh भी वहां मौजूद थे और उन्हें भी गोली लगी थी। इस घटना के इक्कीस साल बाद तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को लंदन में माइकल ओडायर की हत्या कर Udham singh ने जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला ले लिया। आज एक सौ दो साल पूरे कर चुके इस हत्याकांड के लिए अगर एक पंक्ति में कुछ कहना चाहें तो बस मुँह से यही आवाज़ निकलती है कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में।